Hi everyone, welcome to abhimanu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. एक ऐसी सीरीज जहां पे हम लोग current affairs को डिस्कस करते हैं एक वीडियो के अंदर एक टॉपिक उठाकर, और ये वो वाले टॉपिक होते हैं जिनके चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं कि आपके प्रीलिम के अंदर आपसे पूछे जाएं, राइट। और क्योंकि हम तीन ही टॉपिक्स कवर करते हैं एक हफ्ते के अंदर, तो वो हाईली क्यूरेटेड टॉपिक्स होते हैं। What I mean is कि out of all the current affairs सबसे ज्यादा प्रोबेबल current affairs होते हैं उनको यहाँ पे फीचर किया जाता है। Not in the way कि यार कौन सा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कोई करंट अफेयर देखोगे कि यार आरबीआई की कोई स्टेटमेंट आ गई है, है ना, या कोई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कोई स्टेटमेंट निकल के आ गई है, तो वो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट सा हो जाता है। कोई नई पॉलिसी आ गई है, है ना, कोई नया आईएनडीसी इंट्रोड्यूस हो गया है, तो ये तो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट होते हैं। बट ट्रेंड ये देखने को मिला है यूपीएससी के अंदर कि इनके ऊपर सवाल कम आता है, रादर देन जो हिडन इंपॉर्टेंट चीजें हैं ना कि शायद उसके ऊपर इतनी गहराई में नजर ना गई हो, तो उन टॉपिक्स को इस सीरीज के अंदर इंक्लूड किया जाता है, राइट। तो हफ्ते के अंदर तीन वीडियोस हैं, तो अगर आप हफ्ते के अंदर ये तीन वीडियोस देखते हो तो I think जैसे महीने के अंदर अगर देखते हो तो फोर इंटू थ्री बारह टॉपिक्स अभी कवर हो गए हैं, और साल के अंदर आपके 144 टॉपिक्स कवर हो गए हैं। तो उनमें से अगर आपके दो या तीन सवाल भी आ जाते हैं या एक सवाल भी आ जाता है, तो I guess कि ये एक बहुत अच्छी डील है। और थ्रू आउट अभिमन्यु की टीम के थ्रू ये क्यूरेट होके जो है current affairs जो है वो आप तक आते हैं। तो शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर से, which is the E three. It is a strategy basically. E three क्या बोलते हैं इसको? Exit Engagement Evenings. बहुत आसान भाषा में कहें तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो इंडियन नेशनैलिटी के नहीं है लेकिन इंडिया में पढ़ रहे हैं, राइट। और वो अब देश छोड़ के जाने वाले हैं। जैसे कोर्सेज खत्म हो रहे हैं, किसी ने मान लो एमएससी फिजिक्स में एडमिशन लिए कहीं पे, let us से चंडीगढ़ में कहीं पे उसने एडमिशन ले रखी है एमएससी फिजिक्स, और उसका अगले चार महीने में कोर्स खत्म होने वाला है, तो उनके ऊपर हम जो है ये प्रोग्राम अप्लाई करते हैं। ये वाला जो, जो ICCR Indian Council for Cultural Relations है ना, तो उनके थ्रू, इनके थ्रू हम ये प्रोग्राम एग्जर्ट करते हैं, ये प्रोग्राम हम एग्जीक्यूट करते हैं। होता क्या है कि इसमें बेसिकली अगर हम मतलब समझें इसका कि जो एग्जिट होने वाले हैं देश से, है ना, तो उनके साथ में हम एंगेजमेंट बढ़ाते हैं। कहने का मतलब उनको थोड़ा सा इंडियन कल्चर के बारे में बताते हैं जाते जाते, जैसे लास्ट मिनट रिवीजन नहीं होती कि यहाँ पे क्या है इंडिया में, इंडिया का फूड कैसा है, इंडिया का ये कैसा है, क्योंकि जैसे ही वो अपनी कंट्री में वापस जाएंगे तो वहाँ पे इस टॉपिक के ऊपर बातें शुरू हो जाएंगी। थोड़ा सोच के देखिए कि अगर जैसे आपका भी कोई रिलेटिव बाहर से आता है तो वो आके क्या बताता है सबसे पहले कि वहाँ पे तो ऐसे है, वहाँ पे दुकानें चार बजे बंद हो जाती हैं, वहाँ पे ठंड इतनी पड़ती है, उधर तो बारिश का पता ही नहीं चलता, you know stuff like that, कि वहाँ पे तो लोग ये खाते हैं। तो इसको हम अपने डायलॉग के थ्रू वहां तक पहुंचाएं तो उसके लिए ये है, राइट। चलिए शुरू करते हैं। बेसिकली ये तो हमने देख लिया कि कौन करवा रहा है, कि the Indian Council for Cultural Relations ICCR plans to expand India's cultural footprint globally. कैसे? By utilising the experiences of foreign students studying in India. तो बेसिकली वो आपके एम्बेसडर ही बन जाएंगे। अगर वो किसी और देश में जाएंगे तो वो आपके एम्बेसडर बन जाएंगे और आप ही की कही हुई बात वहां पे जाके बोलेंगे, है ना। तो जाते जाते आपने बस उनको थोड़ा सा फीड कर दिया। क्या होगा इससे? ये एक सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी का टूल है, एक सॉफ्ट पावर टूल है। This soft power diplomacy is meant to spread the India story when students go back to their home countries, right? चलिए, बाय the way, ICCR ये एक इंडिपेंडेंट ऑटोनॉमस एजेंसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, और इसको 1950 में, अ, शुरू किया था। और इसके जो पहले, अ, हमारे जो जिन्होंने फाउंड किया था इसको, उनका क्या नाम है, तो अगर आप, अ, कमेंट्स में बताएंगे तो बहुत मज़ा आएगा। कोशिश करना कि आप देखो ना कि कौन है, मैं आपको छोटा सा हिंट देता हूँ। He was the first education minister of India, right. और, अ, इनका नाम फ्रीडम स्ट्रगल में काफ़ी ज़्यादा आता है लास्ट लास्ट के दौरान में, और इन्होंने कांग्रेस के सेशंस को हेड भी किया था काफ़ी लंबे समय तक। जैसे पहले तो हर साल चेंज होता था, लास्ट लास्ट में जाके हमने ये नोटिस किया था कि, अ, तीन तीन चार चार साल के लिए एक ही प्रेसिडेंट को रखा गया है जब फ्रीडम स्ट्रगल हमारी पीक पे थी, राइट। तो कौन है फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर, तो ज़रूर आप कमेंट में डालिए। उन्होंने ही इसको फाउंड किया था हमारे आईसीसीआर को, Indian Council for Cultural Relations, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। क्या एम है इसका जो वो बोल रहे हैं अपने मुंह से, जो आया है aim, to expand India's artistic and creative footprint globally. कैसे? By tapping into the experiences of foreign student studying here, ठीक है। तो हम बाहर फुटप्रिंट बना रहे हैं बिना बाहर गए हुए, तो उनके स्टूडेंट्स जो यहाँ पे आए हुए हैं उनके through. The programme will begin 3 और 4 months before the foreign students finish their courses in various central and state universities of the country, ठीक है। लास्ट लास्ट में बिल्कुल वही मैंने आपको बताया कि और कब इवनिंग्स में रखा जाएगा ताकि क्लासेस भी जो हैं हिंडर ना हो। The engagement would include visits to places of national importance. At present अभी क्या चल रहा है, the ICCR is zero in on. अब देखो जो अलग-अलग प्लेसेस पे विजिट करना है, राइट, वो कौन-कौन सी प्लेसेस चूज की हुई है। कहने का मतलब कि अगर हम जैसे वो बोल रहे हैं कि हमने, अ, ग्लोबली अपना फुटप्रिंट छोड़ना है कहीं पे, राइट, तो हम क्या छोड़ना चाहेंगे, राइट। तो अगर मान लो आपसे कोई इंटरव्यू में सवाल आता है या फिर आपको इसके ऊपर मेंस के ऊपर कुछ आंसर लिखना है कि आपने बाहर कोई छाप छोड़नी है, तो आप क्या छोड़ना चाहोगे, राइट। ऐसा कुछ छोड़ेंगे जिससे हमारे को एक्चुअली फायदा हो, हमारी वैल्यू बढ़े, राइट। चलिए देखते हैं।
किसके ऊपर है? At present the ICCR has zeroed in on the Khadi Commission, the Indian Tourism Development Corporation, ठीक है, इन सबसे हमें फायदा होगा बाहर अगर इसकी, इसकी वर्ड ऑफ माउथ पॉपुलैरिटी बढ़ती है तो, and the Department of AYUSH to hold this evenings with the students, है ना। तो वो अलग-अलग विजिट्स और अलग-अलग इवनिंग्स होल्ड करेंगे इनके साथ। सिग्निफिकेंस क्या है? ये वही है कि this soft power, uh, diplomacy is meant to spread the India story when students go back to their home nations, right? As simple as that. तो सवाल इसके ऊपर क्या बनेगा, थोड़ा सा अगर मैं आपको फटाफट बता दूं कि सवाल क्या बनेगा, वो ये पूछेंगे कि E three recently seen in news is in context with, तो वहां पे चार ऑप्शन आ जाएंगे। तो जो भी फॉरेन स्टूडेंट से रिलेटेड था, सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी वर्ड भी हो सकता है वहां पे, इ-, इस टाइप का कोई ऑप्शन आएगा तो वो उसका आंसर होएगा। या आईसीसीआर के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, है ना, कि कब फाउंड हुआ, किसने फाउंड हुआ किया, इसका पर्पस क्या है, है ना। और, अ, स्टेटमेंट वाइज सवाल आ सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि एक ऑटोनॉमस एजेंसी है तो वो इसको बता देंगे कि ये एक मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का सब पार्ट है, ये कुछ इस टाइप की, अ, चीज़ आपको उसमें, अ, देखने को मिल सकती है कि घुमा दिया सवाल को। तो इन दो चीज़ों के ऊपर इस पे सवाल आ सकता है, है ना। एक छोटा सा डेटा पॉइंट देख लेते हैं हम। हालांकि अभी जो मैं आपको करवाने वाला हूँ ये हम जो है मोस्टली मेंस के लिए कवर करते हैं ताकि हमारे आंसर्स में, अ, वजन आए, सब्सटेंस आए, राइट। तो and if you wish to cover कि आपका हर करंट अफेयर होलिस्टिकली कवर, जैसे इस, अ, वीडियो के थ्रू तो हम हफ्ते में जो है सिर्फ तीन ही, अ, टॉपिक्स कवर कर पाते हैं, है ना, क्योंकि बहुत क्यूरेट करके बहुत To The Point तरीके से भेजना होता है। If you wish to cover current affairs holistically so this is the course which is already going on, है ना। मैं आपको बहुत ब्रीफ में बता देता हूँ, ये प्री और मेंस दोनों के लिए है और ऑफलाइन ऑनलाइन फॉर्मेट दोनों में अवेलेबल है, तो ईज ऑफ एक्सेस है। ये सब भी रहने दीजिए, मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हम कवर कैसे करते हैं। Number one, you get weekly classes. हफ्ते में दो क्लासेस मिलती हैं आपको, एक होती है सैटरडे को, एक होती है मंडे को। पिछले हफ्ते के जितने करंट अफेयर्स होते हैं इन दो दिन में उसको हम क्लास में रजिस्टर में लिखते भी हैं, बहुत प्रिसाइज फॉर्म में उन्हें समझते भी हैं, और उसके साथ में जो स्टैटिक पार्ट थोड़ा बहुत होता है वो भी, और वो करंट आप किस स्टैटिक, अ, जीएस में यूज कर सकते हो वो भी हम क्लास में देखते हैं। तो बहुत होलिस्टिक, होलिस्टिक सी क्लास होती है, सवा घंटे की ये क्लास है और इसके अंदर आपकी इतनी ज़्यादा वैल्यू एडिशन होती है कि I think this is the most important class that, uh, one can take for preparing for UPSC, है ना, खासकर मेंस और इंटरव्यू और आगे वाले प्रोसेसेस के लिए। चलिए दूसरे नंबर पे है you get weekly PDFs. Abhimanyu की पूरी टीम है जो एक इसको क्रिएट करती है और क्यूरेशन के बाद में आपके पास पहुंचता है। What I mean is कि बहुत सारे न्यूज़पेपर्स आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, है ना, आप पढ़ भी नहीं सकते हो, जरूरत तो है लेकिन पढ़ नहीं सकते हो।
उन सब में से जो इंपॉर्टेंट है, जो आ सकता है पेपर में, है ना, इसको स्ट्रेटेजाइज करके हमने ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, जो आ सकता है उसके बाद में बहुत प्रिसाइज फॉर्म में एक पीडीएफ प्रिपेयर होती है एक हफ्ते की, बहुत कम पेजेस की। और ऐसा नहीं है कि बड़े-बड़े आपको चिट्ठे पढ़ने पड़ेंगे, 700 पेजेस हो गए हैं साल के, नहीं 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 नहीं, कम पेजेस हफ्ते के, आपको उसी में आपको पढ़ना है, है ना। और जो भी है आपको मल्टीपल न्यूज़पेपर्स और मैगजीन्स जो है उसी के थ्रू कवर हो जाएगी। नंबर 3, इन दोनों चीज़ों को वेरीफाई और पुख्ता करने के लिए, पक्का करने के लिए we have weekly tests as well. तो उसी हफ्ते में आपको एक टेस्ट भी मिलेगा, वो जो आपके अभी पीडीएफ के डैशबोर्ड पे आएगा, और उस टेस्ट के बाद आपने जो पिछले हफ्ते पढ़ा है क्लास और उसमें आपके पीडीएफ के अंदर, you can consider कि आपका वो पक्का हो गया है। This is how you prepare for UPSC, this is how you prepare the current affairs as a module for UPSC, right? And the whole course is brought to you by Abhimanyu IAS. Abhimanyu IAS has, uh, more than 23 years of experience in this particular field and has given out more than 2200 positive results since 1999, right? तो reliable source है. Also, uh, if you are watching video till here, uh, let me give you a 7 days free trial. Link is down there. 7 दिन का फ्री ट्रायल है आपके पास, आप एक हफ्ते का ट्रायल ले सकते हैं, जाइए उसको और खुद, uh, देखिए। आप आपने मल्टीपल सोर्सेज देख रखे होंगे, इधर उधर की क्लासेस, इधर उधर के नोट्स सब सबने करके देखा हुआ है। आप एक बार ही आइए, आपको पता लगेगा कि क्लास में क्वालिटी क्या चल रही है, राइट, किस टाइप से तैयारी हो रही है। और अगर नहीं भी आपने कंटिन्यू करना हुआ, you will get to learn new things कि करंट अफेयर्स को, अ, हम जो है अप्रोच कैसे करते हैं। चलिए, ये आइश जो है ना, according to the latest all India survey on higher education, है ना, कौन करता है इसको? Ministry of education. अब ये भी आपको सवाल एक बन सकता है प्री के अंदर सेपरेटली कि ए I S H E है ना, ये कौन करता है? वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। वो सी एस ओ वगैरह नहीं करता है, एन एस एस ओ वगैरह नहीं करता है, ये करता है ministry of education. The number of foreign students enrolled in Indian higher education institutions were 48,000 in 2022-21, और कोविड, अ, की वजह से उससे पहले मार्जिनल डिप फ्रॉम जो पिछले साल में था 49,348, अ, लगभग 300 के आसपास डिप देखने को मिला है। तो इंडिया में लगभग 50,000 बच्चा बाहर से पढ़ रहा है राइट now, ठीक है। People from more than 160 countries visit India to study. कहाँ कहाँ से मेनली आते हैं? Nepal, Afghanistan, we have Bangladesh, US से आते हैं, UAE, then we have Bhutan, Sudan, Nigeria, Tanzania and Yemen, है ना, were the countries from where the majority of the students came, है ना। तो आपको देखने को मिलेगा कि टॉप 5 में आपको यूएस और यूएई भी देखने को मिल रहा है। तो अब यहाँ पे इन कंट्रीज के अंदर अगर हमने सॉफ्ट पावर को भेजना है अपने, then we have E3.
एक पोर्टल भी है आईसीसीआर का, है ना, जो यूज होता है इस टाइप की पर्पस के लिए, which is called India alumni portal. अब ये भी एक डायरेक्ट सवाल बनेगा कि India alumni portal is under which agency, है ना, या वो क्या करता है। वैसे अगर प्रीलिम में आएगा तो वो एजेंसी पूछेगा, तो that is the ICCR, ये याद रखना है आपने, ठीक है। चलिए, क्या पर्पस है इसका? It is a platform to connect with foreign students around the world who have studied in India. वही ये भी सेम ही है, लेकिन ये ऑनलाइन पोर्टल टाइप है। Excuse me. The portal is envisaged to be a single platform for all past and present foreign scholars to register, interact and maintain their Indian links. तो जब आप लोग, अगर कोई लोग प्रोफेशनल सर्विस में हैं या कुछ अभी आप कॉलेज में होंगे, जब आप इससे बाहर जाते हो ना, तो आपको एलुमनाई नेटवर्क की बहुत खास ज़रूरत पड़ती है, उसकी वैल्यू बहुत है। बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस है ना, आपके शहर में भी उनका एलुमनाई नेटवर्क बहुत स्ट्रांग होता है, क्योंकि हर बंदा किसी और स्टेज ऑफ लाइफ पे पहुंच चुका होता है। फॉर एग्जाम्पल, एक नया स्टूडेंट है, है ना, उसको किसी पर्टिकुलर, फॉर एग्जाम्पल बैंगलोर में जाना है, है ना, और वहां जाकर उसको रहने की कोई जगह चाहिए, उसे कुछ नहीं पता उस सिटी के बारे में। लेकिन अगर उसकी एलुमनाई नेटवर्क में से कोई बैंगलोर में होगा, है ना, और एफिनिटी तो है ही है एक पर्टिकुलर उससे, क्योंकि एक ही ग्रुप से निकले हैं, तो वो डेफिनेटली एक दूसरे की हेल्प करते हैं। एक अपना सा चेहरा देखने को मिल जाता है, एक अपना सा बंदा वहां पे मिल जाता है, राइट। तो वो वाली चीज यहाँ पे बोल रहे हैं कि क्या करेगा वो, एक आपको वो प्लेटफॉर्म देगा to register, interact and maintain their Indian links, ठीक है। कोई अगर कुछ भी है, n number of things are there, आपने स्टार्टअप खोल लिया, आपको वहां पे कोई रिक्वायरमेंट है किसी की इन्वेस्टर से, anything, right. The portal is aimed at helping past students reconnect with each other. ICCR itself offers scholarships to over 6,000 students every year and there are now 30,000 plus ICCR alumni, है ना। तो हमारे पास नंबर बहुत स्ट्रांग है। और ये क्या फंक्शंस करते हैं? Cultural festivals, performances, exhibitions, lectures in India and abroad. Basically इनका काम यही है, कल्चर एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अगर हम बहुत क्रूड भाषा में, बहुत ही आ, सीधी खड़ी बोली उसमें बोले तो ये कर रहे हैं हमारा कल्चर एक्सपोर्ट, ठीक है। Granting scholarship to foreign students to study in India, ये भी इसका काम है। अब ये देखो, ये सारे ऑप्शंस में ना, ये आपको ऐसे भी आ सकता है कि which of the following is not correct about ICCR। इसमें एक तो वो पूछ लेंगे कि it was founded by, गलत नाम दे दिया, है ना, या इनमें से कोई एक ऑप्शन गलत कर दिया कि ये it does not provide scholarship कर दिया, है ना। तो ये भी एक सवाल बन सकता है, तो हमने थोड़ा ध्यान में रखना है। ये वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है, लेकिन मैं इसके अंदर आपको सवाल नहीं एग्जैक्टली कराऊंगा अभी, लेकिन आपने थोड़ा ध्यान रखने के सवाल बन क्या सकते हैं। Offering courses in Indian music, dance, yoga and languages, तो ये अपने कोर्सेज भी ऑफर करता है, ठीक है, ये भी ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये।
ICCR has been assigned the responsibility of facilitating the celebration of International Day of Yoga by Indian missions post abroad since 2015. तो अगर बाहर कहीं पे योगा डे या कुछ इंटरनेशनल योगा कुछ सेलिब्रेट होता है तो this is the organisation that organises. और ये बाकी के साथ कोलैबोरेशन वगैरह भी देखता है, collaborating with international organisation, cultural institution and foreign governments to promote cultural exchanges, right? That is all for today. Thanks for watching, and uh, this is Abhimanyu IAS and this series is called To the Point.